नमस्कार उज्जैन, मैं हूं आपके साथ सिमरन तिरवार और आप देख रहे हैं Abhay News का छह October शुक्रवार का बुलेटिन। खबरों की ओर आगे बढ़े उससे पहले नजर हेडलाइंस पर।
अब बिना हेलमेट गाड़ी चलाई तो होगी वाहन जब्ती की कार्रवाई। लापता युवती जीजा के घर से मिली। बर्थडे हो तो अवतरण उद्यान में रोपें पौधा। हाथी अष्टमी पर गज लक्ष्मी मंदिर में उमड़े श्रद्धालु। सड़क पर वृद्धा का high voltage drama. Bhairavgarh jail में बंदियों ने किया तर्पण।
तो ये है आज की कुछ खास हेडलाइंस। चलिए देखते हैं खबरों की पूरी जानकारी।
यदि आप दो पहिया वाहन चालक हैं तो यह खबर आपके लिए बेहद काम की है। अब यदि बिना हेलमेट के सरपट आप शहर में दौड़ते पाए गए तो पुलिस आपका चालान नहीं बनाएगी, बल्कि वाहन को जब्त कर सीधे कोर्ट भेज देगी। ऐसा बढ़ती सड़क दुर्घटनाओं को देखते हुए किया जा रहा है। हालांकि पुलिस कप्तान ने साफ कर दिया कि उन्हें या अन्य किसी अधिकारी को फोन लगाने पर भी बात नहीं बनेगी।
पर जो भी लोग बिना हेलमेट के कल शहर में निकलेंगे, बिना नंबर की बाइकों से निकलेंगे, किसी एक का भी कोई चालान नहीं काटेंगे। सीधे के सीधे, चाहे वो पुलिस अधिकारी हो, कर्मचारी हो, किसी विभाग के हो, किसी संस्थान के हो, मैं पक्का आपको अश्योर कर रहा हूं आज जो भी रहेगा प्लीज फोन मेरे पास मत करिएगा। किसी के लिए भी मैं कोई रियायत नहीं कर पाऊंगा। जिसका भी होगा सीधे न्यायालय में चालान होगा। Thank you so much.
दरअसल शुक्रवार दोपहर टावर पर निजी मोबाइल कंपनी द्वारा हेलमेट वितरण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसमें बतौर अतिथि पहुंचे एस पी सचिन शर्मा और ए एस पी गुरु प्रसाद पाराशर ने हेलमेट वितरित कर शुरुआत की। कार्यक्रम में उन्हीं वाहन चालकों को करीब ढाई सौ हेलमेट वितरित किए गए जिनके पास लाइसेंस, रजिस्ट्रेशन सहित अन्य दस्तावेज सही पाए गए। इस मौके पर एस पी ने कहा कि अब पुलिस शहर भर में विशेष चेकिंग अभियान चलाएगी, जहां बिना हेलमेट पहने टू व्हीलर चालकों के चालान न बनाते हुए वाहन जब्त कर कोर्ट भेज दिया जाएगा। इसके बाद वाहन मालिकों को कोर्ट से ही वाहन छुड़वाना होगा। पिछले दिनों बारह साल की नाबालिग से हुई दुष्कर्म की शर्मसार कर देने वाली घटना के बाद एस पी ने ऑटो चालक को भी टारगेट पर लिया है। उन्होंने कहा कि ऑटो चालकों के पास यदि वाहन संबंधित दस्तावेज नहीं हुए या उनका क्राइम रिकॉर्ड पाया गया तो उन पर भी इसी तरह की कार्रवाई को अंजाम दिया जाएगा। बहरहाल उज्जैन में इस तरह की कार्रवाई होना नई बात नहीं है। इससे पहले भी कई बार हेलमेट पहनने की मुहिम जोर शोर से शुरू तो हुई, लेकिन महज कुछ दिनों में औंधे मुंह जमीन पर आ गिरी। अब देखना यह है कि मुहिम कितना रंग लाती है।
प्रतीकात्मक रूप से हेलमेट वितरण किया जा रहा है निःशुल्क रूप से, ताकि लोग जो है जागरूक हों हेलमेट लगाने के लिए। और यही सबसे अपील है कि अपनी सुरक्षा का ध्यान रखें और वाहन चला, दो पहिया वाहन चलाते समय हेलमेट लगाएं, क्योंकि आपके परिवार की जिम्मेदारी आपके ऊपर है, इसलिए आपको सुरक्षित रहना बहुत ज़रूरी है।
पिछले आठ चरणों में हम विभिन्न विभिन्न शहरों में इंदौर, भोपाल, उज्जैन, सिवनी, रीवा, इन शहरों में हम पिछले आठ चरणों में हेलमेट वितरित कर चुके हैं।
हर चरण में हम ढाई सौ से अधिक हेलमेट वितरित करते हैं। हमारा मोटिव है कि हम ऐसे लोगों तक हेलमेट पहुंचा पाएँ जो आर्थिक जरूर आर्थिक प्रॉब्लम्स की वजह से हेलमेट परचेज नहीं कर सकते हैं। और अगले विभिन्न विभिन्न चरणों में हमारा दस हज़ार से अधिक हेलमेट बांटने का मोटिव है वीवो एम पी में।
गुरुवार शाम निजी फाइनेंस कंपनी के कलेक्शन मैनेजर से कंपनी के ही कलेक्शन एजेंटों ने ऑफिस में घुसकर मारपीट की और हजारों रुपए छीनकर ले गए। मामले में माधोनगर थाने में शिकायत की गई है। घटना का सी सी टी वी फुटेज भी सामने आया है। देवास के गंगानगर के रहने वाले फरियादी अक्षय सोनी ने माधवनगर थाने में दिए आवेदन में बताया कि वह मक्सी रोड महावीर एवेन्यू स्थित मास फाइनेंस सर्विसेज लिमिटेड में कलेक्शन मैनेजर के पद पर है। उनके साथ कंपनी में काम करने वाले कलेक्शन ऑफिसर लखन यादव, लाखन सिंह और विकी एजेंसी का चेतन गुरुवार शाम करीब चार बजे शराब के नशे में ऑफिस आए और गाली गलौज करते हुए कलेक्शन के छाछठ हजार सात सौ पचास रुपए छीन कर ले गए। मैंने इसकी सूचना स्टेट हेड धर्मेंद्र यादव को दी तो उन्होंने तीनों को डांटा और रुपए जमा करने को कहा। इसके बाद लखन, लाखन और चेतन फिर ऑफिस आए और मेरे साथ मारपीट की और बिना रुपए दिए ही जान से मारने की धमकी देकर चले गए। मामले में फरियादी अक्षय सोनी ने शुक्रवार को माधवनगर थाने में शिकायती आवेदन दिया है।
ये अपने ऑफिस में मतलब अपने नीचे काम ही करते हैं, कलेक्शन का बंदे होन। तो कल ये दारू पी के आए थे, तो मैंने इनको बोला कि भैया दारू पी के काम नहीं होता, काम करो सही तरीके से। तो मस्ती मजाक में मेरे को मस्ती करो, ऊपर जेब में से पेमेंट वगैरह निकाल ली मेरे, करीब छाछठ समथिंग पेमेंट था, एक बंदे का पेमेंट था मेरे पास जो मेरे को डिपॉजिट करना था। इनने मेरे से छीना झपटी कर ली, पेमेंट ले लिया। तो फिर मैं ऑफिस में आके बैठा, फिर मैं अपने सीनियर को फ़ोन लगाया मैं सर इन्हें ऐसी ऐसी हरकत करी मेरे साथ, उनके ऊपर क्या करना आप लोगों को। तो सर ने कुछ उनको बोला करा, तो ऑफिस में आके उन्होंने मेरे से मारा कुटी करी और मुझको जान से मारने की धमकी दी। अब मैं लोकल यहाँ का हूँ नहीं, बोलो तो यहाँ पे आके बता दे, काम करके बता दे। मैं देवास से आना जाना करता हूँ यहाँ पर।
अच्छा, कौन है वो लोग जिन्होंने मारपीट की और क्या करते हैं आपके वहाँ?
ये अपना कलेक्शन क्या करते हैं, एक है चेतन दुबे जो एजेंसी के अंदर काम करता है, एक है अपना लखन यादव जो अपना महिदपुर के अंदर अपना मास फाइनेंस के अंदर ही काम करता है, और एक है अपना लाखन सिंह करके, ये अपना आगर मालवा में एजेंसी एजेंसी सॉरी अपना मास फाइनेंस के अंदर ही काम करता है।
ये कौन सी कंपनी है आपकी, कहाँ पर स्थित है, कहाँ पर हुई मारपीट,
ये तीनों ने, ये मास फाइनेंस है अपना मक्सी रोड पे स्थित है, ये अपना बैंक ऑफ इंडिया के पास में।
कब की घटना है ये और क्या
ये कल की घटना, कल पाँच बजे की। तो कल मैं पाँच बजे अकेला था ऑफिस में, तो और ये सब इकट्ठे थे, चार छः छः सात जन समथिंग इकट्ठे थे। तो उस समय मैंने कहा मैं घर पे पहुँच जाऊँ, फिर मैंने सीनियर से बात वगैरह करी, तो आज सीनियर वगैरह सब साथ में आए हैं मेरे, उनकी रिपोर्ट वगैरह डालने के लिए।
पैसे भी इतने लुटाए आपके छाछठ हज़ार रुपये,
हाँ, छाछठ हज़ार रुपये कुछ उससे ऊपर था, छाछठ से अमाउंट।
वो अभी तक नहीं लुटाया उन्होंने?
हाँ, अभी तक नहीं लौटाया उन्होंने मुझे।
उनसे संपर्क करने की कोशिश की क्या कंपनी में, कहाँ पर है वो लोग, कोई क्या?
हाँ, वो सर ने फ़ोन लगाया, उनको बुलाया तो वो आने को तैयार नहीं, सबने मोबाइल बंद कर लिए अपने।
मोबाइल स्विच ऑफ कर लिया गया है।
ठीक है, यहाँ आपने शिकायत कर दी यहाँ पे करने की?
नहीं, शिकायत करने के लिए आए हैं यहाँ पर, तो यहाँ पे आवेदन बोल रहे हैं लिख के देने का, आवेदन देने आए हैं यहाँ पर।
माधवनगर थाना क्षेत्र के बागपुरा से एक अक्टूबर को अल सुबह घर से लापता हुई उन्नीस वर्षीय युवती शुक्रवार को उसके ही जीजा के किशनपुरा स्थित घर से मिली। जानकारी के अनुसार जीजा और साली ने शादी कर ली है। इसके अलावा उन्होंने लिव इन का सर्टिफिकेट भी बनवाया हुआ है। दरअसल युवती की बड़ी बहन का विवाह पाँच साल पहले हुआ था, जिसका डेढ़ साल का बेटा भी है। लगभग एक माह पहले वह पति द्वारा मारपीट किए जाने के चलते ससुराल को छोड़कर मायके में आकर रहने लगी। युवती जिस दिन घर से निकली वह नारायणपुरा निवासी परिचित के यहाँ पहुंची। इसके बाद जीजा को फोन लगाकर बुलाया और फिर उनके साथ रवाना हो गई। तभी से परिजन उसकी तलाश कर रहे थे और माधवनगर थाने में गुमशुदगी भी दर्ज करवाई थी। शुक्रवार को परिजनों ने जीजा के घर से ही युवती को ढूंढ निकाला और माधवनगर पुलिस को सूचना दी। पुलिस जीजा साली को थाने ले आई, जहां उनसे पूछताछ की जा रही है।
कब की बात?
मेरी बहन पाँच छः दिन से लापता थी, हम ढूंढ रहे थे तो हमें आज शक हुआ कि है ना, हमको मालूम पड़ा कि है ना मेरा पति आनंद गोमे उसको ले गया। और उस आज हम वहाँ पे देखने गए तो देखा कि उसने है ना उसके साथ शादी कर ली। अभी तो मैं मौजूद हूँ, मेरा तलाक भी नहीं हुआ, मेरा एक डेढ़ साल का बच्चा भी इसने पहले छीन लिया था। इसने अभी मेरा बच्चा भी इसके पास रख रखा, मेरे को दे नहीं रहा था ये। और मेरे मौजूदगी में इसने ऐसा कदम उठाया, मेरी बहन से इसने शादी कर ली। मैं इसके खिलाफ एफ I R करना चाहती हूँ। हम छः दिन से पागल जैसे ढूंढ रहे हैं, आज आज जाके इसके घर पे मिली थी और अभी भी नहीं बता रहे थे। मैं गई तो मेरे साथ मारा पीटी करने लग गए लोग। फिर जो है ना, हाँ पुलिस वाला आए तो फिर उनने उतारा।
आपकी भी
उनका ऐसा कहना है कि लड़की का भी ऐसा कहना है कि आप आपके माध्यम से उसको परेशान किया जा रहा था और आप भी बार बार मायके चले जाते हो, ऐसा।
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं, वो बिल्कुल झूठ बोल रहा है। इसने मेरे को मारा था एक महीना पहले, इसलिए मैं यहाँ पे पीयर में उसकी एफ I R करने में यहाँ पे भी आई थी। मैं पीयर में अभी इसलिए आई, उसने मेरे को मारा और मेरे को यहाँ मारा था। इसके गवाह मेरे पास है, वो गवाह मैं लेके आऊंगी।
यदि आप अपने जन्मदिन को यादगार बनाना चाहते हैं और उम्मीद करते हैं कि उसे आपकी पीढ़ी हमेशा याद रखे, तो अपने बर्थडे पर अवतरण उद्यान में पौधा लगाएं। इसकी देखभाल का जिम्मा नगर निगम उठाएगा और आपकी नाम की पट्टी भी लगाएगा। इसके लिए आपको नगर निगम को नाम मात्र का शुल्क चुकाना होगा। दरअसल विधायक पारस जैन, महापौर मुकेश टटवाल, नगर निगम अध्यक्ष कलावती यादव, नेता प्रतिपक्ष रवि राय सहित अन्य जनप्रतिनिधियों के आतिथ्य में शुक्रवार दोपहर चामुंडा माता चौराहा स्थित अवतरण उद्यान का लोकार्पण किया गया। यहाँ सेल्फी पॉइंट्स के साथ बच्चों के लिए पार्क बनाया गया है। साथ ही पुरानी बावड़ी को नया रूप दिया जा रहा है। महापौर ने बताया कि इस अवतरण उद्यान को बनाने का उद्देश्य यह है कि किसी भी शहरवासी का जन्मदिन हो तो वह यहाँ आकर पौधा लगाएं। इससे प्रकृति को सहेजा और संवारा जा सकेगा, साथ ही जन्मदिन को यादगार बनाया जा सकेगा।
ये हमने नगर वन का भूमि पूजन किया था। उस समय हमने एक परिकल्पना की थी कि नगर वन के जो हमारा साइड निर्माण होने वाला है, इसके एक क्षेत्र में हम अवतरण उद्यान बनाएं। और अवतरण उद्यान की हमारी परिकल्पना ये थी कि जब किसी भी हमारे उज्जैन के नागरिक का जन्मदिन हो तो वह आकर के एक अपना पौधा लगाए और पौधा लगाने के बाद में उसकी पौधे की देखभाल और उसको सारी जिम्मेदारी हमारे नगर पालिका निगम की होगी। और एक हम उससे छोटा सा शुल्क लेंगे और शुल्क के माध्यम से उसकी एक नेम प्लेट भी लगाएंगे। तो आज हमारे उज्जैन के सबसे व्यस्ततम चौराहा चामुंडा माता चौराहे पर, जहाँ पर इंदौर टेक्सटाइल मिल हुआ करती थी, उस स्थान पर आज हमने अवतरण उद्यान का लोकार्पण किया है। हम शीघ्र ही नगर वन का जब हमारा कार्य पूरा हो जाएगा तो नगर वन का लोकार्पण करेंगे। यहाँ पे हमारी जो पुरानी बावड़ी है उसको हम नया किया है, उसको रिनोवेटिव कर रहे हैं। यहाँ पे फव्वारे लगाए हैं, बच्चों को खेलने के लिए हमने पार्क बनाया है, इसके साथ में सेल्फी पॉइंट बनाने वाले हैं, एक छोटा ब्रिज बनाने वाले हैं। ये सारे कार्य हम शहर के मध्य में लोगों को दे रहे हैं।
उज्जैन में पहली बार त्योहारों के सीजन में अस्सी परसेंट डिस्काउंट वाली पहली सेल, जहां आप पाएंगे विशेष डिस्काउंट। बच्चों के गारमेंट्स मात्र एक सौ तीस में, लेडीज व जेंट्स गारमेंट्स सिर्फ दो सौ व दो सौ पचास रुपए में। Special counter top class Indian international branded garments मात्र चार सौ पचास में। तो चले आए hotel Mittal avenue, Indore road, Nanakheda, Ujjain. ये सेल सिर्फ शुक्रवार, शनिवार, रविवार को रहेगी। श्राद्ध पक्ष की अष्टमी अर्थात हाथी अष्टमी पर शुक्रवार को नई पेठ स्थित गजलक्ष्मी मंदिर में श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ी। यहाँ मां लक्ष्मी और हाथी की मिट्टी से बनी प्रतिमाओं का महिलाओं ने पूजन किया। दरअसल अखंड सौभाग्य और सुख समृद्धि की कामना को लेकर महिलाएं एवं युवतियां प्रतिवर्ष ये व्रत करती हैं। ये व्रत राधा अष्टमी से शुरू होता है और सोलह दिन के बाद हाथी अष्टमी पर पूरा होता है। पुजारी पंडित राजेश शर्मा ने बताया कि सुबह मां गजलक्ष्मी का सैकड़ों लीटर दूध से अभिषेक किया गया। इसके बाद मां को सोलह सामग्री अर्पित कर विशेष पूजन एवं श्रृंगार किया गया। शाम को महाआरती कर मां के प्रिय भोग खीर का वितरण किया गया। बताया जाता है कि मां गजलक्ष्मी की प्रतिमा करीब दो हज़ार साल पुरानी है। पांच फीट ऊंची ये प्रतिमा ऐरावत हाथी पर सवार होकर पद्मासन मुद्रा में है। इसे सम्राट विक्रमादित्य की राजलक्ष्मी भी कहा जाता है। ये विश्व का एकमात्र ऐसा मंदिर है जहां मां महालक्ष्मी ऐरावत हाथी पर विराजमान है। माता की प्रतिमा स्फटिक की बनी हुई है जो अपने आप में अलौकिक है।
आज अष्टमी है, महाअष्टमी, हाथी अष्टमी। श्राद्ध पक्ष की जो अष्टमी आती है वो हाथी अष्टमी कहलाती है। इस दिन माता बहनें महालक्ष्मी की पूजन करती है और ये विधान है मिट्टी का हाथी बनाकर, मिट्टी की लक्ष्मी बनाकर और आटे से बने गहने बनाकर सोलह दिन का ये व्रत करती है। ये राधा अष्टमी से व्रत शुरू होता है और ये हाथी अष्टमी को वो व्रत पूर्ण होता है। इस अवसर पर, शुभ अवसर पर हमने यहाँ पर अभिषेक रखा माता का। शाम को महाप्रसादी खीर का भजन संध्या, महाप्रसादी माँ को प्रिय भोग है खीर का, वो बटेगा। और ये स्वयं ऐरावत हाथी में सवार है महालक्ष्मी। ये राजा विक्रमादित्य की राजलक्ष्मी के लिए ऐसी प्रतिमा भारतवर्ष में एकमात्र प्रतिमा है।
माधवनगर थाना क्षेत्र के अशोकनगर में शुक्रवार को सड़क पर वृद्धा का हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिला। यहां वृद्धा एक कार पर चढ़ गई और हंगामा करने लगी। इस दौरान लोगों की भारी भीड़ जमा हो गई। इस पूरे घटनाक्रम को लेकर बुजुर्ग महिला की बेटी ने बताया कि उनकी मां की दिमागी स्थिति ठीक नहीं है, इसी कारण से वह घर पर विवाद करती रहती है। मेरे ससुराल लौटने की जानकारी मां को लगी तो वह मुझे और मेरी बेटी को रोकने लगी और इसी दौरान कार के सामने आकर हंगामा करने लगी। वृद्धा के हंगामे का यह वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है।
मेरी माँ नब्बे साल की है। मेरी छोटी बेटी मुझे लेने आई थी, मायके में थी मैं, तो हम दोनों पचोर आ रहे थे। तो मेरी माँ पागल है, नब्बे साल की है और वो पागल हो गई। घर में भी तोड़ा फोड़ी करती है, मुझे मारती है, मेरी बेटी को मारा और गाड़ी के कांच वाँच शीशे वगैरह तोड़ रही थी। तो पब्लिक इकट्ठी हो गई, पब्लिक इकट्ठी हो गई तो बोले बेचारों को जान दो, वो उनकी ससुराल तो जा रही है। तो मुझसे कह रही कि मैं तेरे ससुराल नहीं जाने दूँ, तो ससुराल क्यों नहीं जाने देगी भैया? मेरी बेटी की पढ़ाई है, इसीलिए मेरी मम्मी पागल है और मेरे परिवार के सब लोगों को मालूम है और मोहल्ले वालों को भी मालूम है कि वो पागल है।
केंद्रीय जेल भैरवगढ़ में शुक्रवार को श्राद्ध कर्म किया गया। पंडित ने विधि विधान से कर्म कांड की प्रक्रिया करवाई और बंदियों ने भी अपने पितरों की आत्म शांति के लिए तर्पण किया। श्राद्ध पक्ष की अष्टमी पर शुक्रवार को जेल में करीब नब्बे बंदियों ने श्राद्ध कर्म किया। करीब डेढ़ घंटे तक श्राद्ध की प्रक्रिया चली। जेल प्रशासन ने पितृपक्ष में बंदियों के लिए श्राद्ध की सुविधा उपलब्ध करवाई है। श्राद्ध कर्म करवाने वाले पंडित श्याम पंचोली ने बताया कि जेल सिद्धवट के समीप है। यहाँ पर भी तर्पण और पूजन करने का विशेष फल प्राप्त होता है। बंदियों को समाज की मुख्य धारा से जोड़ने तथा पश्चाताप का अच्छा अवसर मिल रहा है।
आज के दिन विधान करने से दिवंगत पितरों की सदगति होती है। साथ ही जिनका तिथि श्राद्ध है उनके निमित्त आज विधान पर्वों के अंतर्गत विधान होता है। इस तीर्थ
कुछ कुछ कैदी भी ऐसे हैं जिनमें जो अपराध हुआ उसको फंसना
बिल्कुल कर रहे हैं। यहाँ पर ऐसे बहुत सारे हैं जिन जिनके हाथों से अगर कोई किसी की हत्या हुई है या हुई है तो उनने उनके निमित्त भी श्राद्ध तर्पण कर्म किया है।
क्या क्या है क्या?
ऐसा कि सेंट्रल जेल उज्जैन में विगत छह वर्षों से श्राद्ध पक्ष में जो तर्पण का कार्यक्रम या जो भी पूजा होती है वो अपने पूर्वजों की शांति के लिए कराई जाती है। उसी परिप्रेक्ष्य में पंडित जी मेरे पास आए पिछले एक सप्ताह पहले। उन्होंने बोला कि श्रीमान पिछले छह वर्षों से हम रेगुलर करा रहे हैं, इस वर्ष भी हमें कराना, तो हमने कहा बिल्कुल। और लगभग हमारे नब्बे बंदे हैं, इसमें बाईस महिला हैं, उनके द्वारा इस पक्ष में श्राद्ध पक्ष में तर्पण का पूजा पूजा पाठ की गई है।
और अब खबरें दे दनादन।
नगर निगम के स्वास्थ्य अमले द्वारा शहर में लगातार अमानक पॉलीथीन के विरुद्ध कार्रवाई की जा रही है। गुरुवार को उपायुक्त संजय गुप्ता के मार्गदर्शन में जेके हॉस्पिटल के सामने अशोक ट्रेडर्स पर कार्रवाई करते हुए एक क्विंटल प्रतिबंधित पॉलीथीन जब्त की गई और पंद्रह हजार रुपए का जुर्माना लगाया गया। अशोक ट्रेडर्स पर तीसरी बार यह कार्रवाई की गई।
राजा भाऊ महाकाल जन्म शताब्दी समारोह समिति द्वारा सात अक्टूबर को शाम छह बजे विक्रम विश्वविद्यालय के स्वर्ण जयंती सभागृह में व्याख्यान का आयोजन किया गया। भारत की भारतीय अवधारणा विषय पर आयोजित व्याख्यान के मुख्य वक्ता हेमंत मुक्तिबोध होंगे। अध्यक्षता ख्यात चिकित्सक डॉक्टर संजय भोरासकर करेंगे। आगर रोड स्थित बकानिया फंटे पर अज्ञात वाहन ने बाइक सवार को रौंद दिया। हादसे में उसकी मौत हो गई। मृतक का नाम अवतार सोलंकी निवासी ढाबला गौरी है। वह बकानिया वेयर हाउस पर रखे आलू लेने जा रहा था, तभी हादसे का शिकार हो गया।
भविष्य की चिंता छोड़ो, पंडित गोविंद गुरु से नाता जोड़ो। ना कोई पैसा ना कोई फीस, बस लीजिए गुरु जी का आशीष। आज ही जाने अपनी हर समस्या का समाधान। संपर्क करें nine eight two seven zero three zero four one five या nine three zero two two three zero four one five. हमारा पता आठ अलगदाम कॉलोनी, सावे रोड, उज्जैन। तो ये थी उज्जैन की कुछ ताजा खबरें। आपको हमारा बुलेटिन कैसा लगा, इसका फीडबैक या खबरों की जानकारी आप हम तक हमारे कमेंट सेक्शन या WhatsApp number nine double one double one double four zero zero seven के जरिए पहुंचा सकते हैं। कल दोबारा मिलेंगे इसी समय। नमस्कार।